हेलो एवरीवन, मैं Vicky Kumar आप सभी को अपने चैनल EDUWANI पर स्वागत करता हूं। देखिए तो हम लोग नेक्स्ट क्या देखते हैं, Ahmedabad, Ahmedabad mill workers strike, ठीक है ना। Ahmedabad में जो था, Gujrat के Ahmedabad में जो मिल वर्कर्स थे, मिल वर्कर्स यहाँ पर किस, किस मिल, मतलब यहाँ पर जो फैक्ट्री था किसका था, जो कॉटन टेक्सटाइल था, कॉटन टेक्सटाइल कंपनी, ठीक है ना, कॉटन टेक्सटाइल कंपनी। समझना है यहाँ पर खूब आराम से। Ahmedabad mill workers strike basically क्या था, Gujrat के Ahmedabad में जितने भी कॉटन टेक्सटाइल था, ठीक है ना, वहाँ पर उन्नीस सौ सत्तर, नाइनटीन सेवनटीन में क्या हुआ था, एक प्लेग जो है एपिडेमिक चला हुआ था। किस तरह अभी कोविड नाइन्टीन है उसी तरह प्लेग, एक जो प्लेग है, प्लेग एपिडेमिक यानी महामारी चला हुआ था। उसमें जो है जो वर्कर्स थे, किस तरह अभी के पीरियड में देखिए ना, वर्कर्स बाहर से भाग के आ रहे हैं अपने घर पे, ठीक है ना। लेकिन इस समय जो प्लेग चला हुआ था उस समय भी वर्कर्स भाग रहे थे, अपने घर जा रहे थे, ठीक है ना, फैक्ट्री से। तो उस समय क्या किए कि Ahmedabad जित-, में जितने भी कॉटन टेक्सटाइल मिल कंपनी था, यहाँ पर कॉटन टेक्सटाइल कंपनी जो था वो क्या किया कि एक दिमाग लगाया कि क्यों ना एक बोनस दिया जाए, एक्स्ट्रा कुछ पैसा दिया जाए, ताकि किसान क्या हो जाए, रू-, जो वर्कर्स थे, जो सॉरी जो लेबर थे वो रुकेंगे और काम करेंगे। तो उन्होंने क्या किया, प्लेग बोनस नाम का एक जो है आपको बोनस देना शुरू किए, जिसको कहा गया प्लेग बोनस। कुछ एक्स्ट्रा पैसा, जिसमें लगभग लगभग फिफ्टी टू एट्टी परसेंट, कहीं कहीं पे एट्टी परसेंट भी बोनस दिया जाता था। अर्थात सौ रुपये अगर दिया जा रहा है तो उसमें से पचास रुपये एक्स्ट्रा बोनस दिया जाएगा आपको, ठीक है ना। तो इस तरह करके कुछ एक्स्ट्रा जो है बोनस टाइप का एक लोगों को किस मतलब एक तरह से लेबर को रोकने के लिए, ताकि उनको कुछ एक्स्ट्रा दिया जाएगा, ठीक है ना, तो वो रुकेंगे और काम करेंगे। तो उन लोगों को नाइनटीन सेवनटीन में प्लेग के दौरान क्या किया गया था, जितने भी कॉटन मिल मालिक था उसको क्या किया गया, एक बोनस के रूप में, प्लेग बोनस के रूप में उनको पैसा दिया गया, सॉरी एक, एक तरह से उनको ऑफर दिया गया कि आप यहाँ पर काम कीजिए और आपको बोनस के रूप में दिया जाएगा, जिसको प्लेग बोनस कहा गया, ठीक है ना। लेकिन बेसिकली क्या हो जाता है, जैसे ही समय बीतता गया, नाइनटीन एटीन आया, ठीक है ना, तो कहा जाता है ना बरसात खत्म हो जाने के बाद छतरी भी जो होता है, अम्ब्रेला छाता भी जो होता है वो भारी लगने लगता है। वही बात इन लोगों के साथ हुआ, कॉटन टेक्सटाइल के जितने भी मालिक थे उनके साथ भी हुआ। वो लोगों को उन्नीस सौ अठारह जैसे आया, धीरे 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 सिचुएशन कुछ ठीक होने लगा, मजदूर जो है आने लगे काम करने, तो इनको भारी लगने लगा, ये जो प्लेग बोनस था उनको भारी लगने लगा कि नहीं अब इसको हटा देना चाहिए। तब ये क्या अनाउंस करते हैं कि हम प्लेग जो बोनस जो लगाए हुए थे पहले दे रहे थे, अब वो हम ख़त्म करेंगे।
और यही प्रॉब्लम जो है कि वहाँ के मिल वर्कर्सों का हो गया, मतलब जितने भी वर्कर्स थे उनके साथ हो गया, ठीक है ना। तो वो चाहते थे क्या कि नहीं प्लेग बोनस जो है ख़त्म नहीं हो, वो फिफ्टी परसेंट तक क्या होना चाहिए, हमको मिलना चाहिए। और वो लोग क्या हो गए कि स्ट्राइक कर देते हैं, ठीक है ना। वहाँ पे कहते हैं कि नहीं हमको मिलना चाहिए कि, और जो मिल वर्क जो मालिक थे वो बोल रहे कि नहीं हम नहीं दे सकते हैं अब, ठीक है ना, हमको लॉस हो रहा है, ऐसे बोल करके। तो वो क्या किए कि बात कुछ नहीं बन रहा था, ये लोग मूवमेंट कर रहे थे अपना, ज़बरदस्ती कर रहे थे, लेकिन बात नहीं बन रहा था, ठीक है ना। उनको एक उस समय क्या था कि उस समय एक जो है महिला थी, बात समझे कि नहीं, देखिए एक क्या था, कॉटन मिल्क टेक्सटाइल जो कंपनी था, कॉटन टेक्सटाइल जो कंपनी था, एक इस इन कंपनियों का एक एसोसिएशन था, ठीक है ना। उस एसोसिएशन का जो प्रेसिडेंट थे, बात समझिए, उनकी बहन का आनंदी बेन, सॉरी अनुसुईया साराभाई, अनुसुईया साराभाई नाम की एक महिला थी, वो इनके जो मिल कंपनी का जो एसोसिएशन था उसके प्रेसिडेंट की बहन थी और वो समाज सेवी भी थी, ठीक है। तो इनके साथ भी ये लोग जो मजदूर लोग थे, ठीक है ना, वो लोग उनके पास गए और अपने प्रॉब्लम को सुनाए। उनके भी द्वारा भी बहुत तरह के एफर्ट किया गया, लेकिन इसमें कोई सुधार नहीं हुआ। तब वो mahatma gandhi के बारे में सुनी हुई थी, तब वो mahatma gandhi को बोली कि mahatma gandhi को हम लोग इनवाइट करें और वो हम लोगों के लिए कुछ कर सकते हैं, ठीक है ना। तो mahatma gandhi को इनवाइट किया गया और mahatma gandhi आते हैं और सभी लोगों को, जितने भी पहले वो क्या करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं किससे, जितने भी ऑनर्स थे, ये जो इनके ऑनर्स थे उनसे क्या करते हैं, ये रिक्वेस्ट करते हैं कि नहीं आप इनके जो है बोनस को दीजिए और आप इसको हटा नहीं सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन ये क्या करते हैं, उनको मना कर देते हैं, डिनाई कर देते हैं जितने भी ऑनर्स mahatma gandhi के भी रिक्वेस्ट को। तो mahatma gandhi बोलते हैं क्या, जितने भी लेबर्स थे, वर्कर्स थे, कि आप ये लोग ऐसे नहीं मानेंगे, आप लोग स्ट्राइक कीजिए, ठीक है ना, और स्ट्राइक पर बैठ जाइए, ठीक है। स्ट्राइक पर बैठ जाते हैं और कुछ दिन तक, लगभग लगभग दस से ग्यारह दिन तक स्ट्राइक जब चला, तो जो किसान, जो मिल ऑनर्स जो थे, ठीक है ना, उस ऊपर से इनको प्रेशर आने लगा कि आप उनको देखिए क्या प्रॉब्लम है उन लोगों का, ठीक है ना। तो जो यहाँ पर समझिएगा, मिल वर्कर्स थे उनका डिमांड कितना था, फिफ्टी परसेंट। तो क्या हुआ कि जो ऑनर्स थे वो बोले कि नहीं हम आपको ट्वेंटी परसेंट जो है बोनस दे सकते हैं, ठीक है ना, इससे ज़्यादा हम नहीं देंगे। तो देखिए प्रॉब्लम क्या था कि इसमें कुछ जो मिल वर्कर्स थे वो मान गए, बोले कि यार पहले तो कुछ भी नहीं मिल रहा था, अब तो ये, अब तो इतना भी मिल रहा है, चलो ठीक ही है, ठीक है ना, मान जाते हैं। क्योंकि इन लोगों का जिसके पास पैसा नहीं, कहा जाता नहीं यार कि ये जो भूखा पेट जो होता है ना वो शैतान का घर होता है, ठीक है ना। तो इनको जो क्या था कि इनको तो कुछ पैसा मिल नहीं रहा था, इनके बीवी बच्चे बाल जो बाल बच्चे थे वो बार बार इनको याद आ रहा था कि उनके पास क्या भेजिए, हम तो कुछ कमा नहीं रहे हैं। तो बार बार इन चीज़ों को इन लोगों को खल रहा था, बहुत दिक्कत है इन लोगों के पास, पैसा का बहुत दिक्कत था, हर चीज़ का दिक्कत था। तो कुछ लोग जो है राजी हो गए थे, लेकिन कुछ लोग राजी नहीं हुए थे, ठीक है ना। तब mahatma gandhi बोले कि आप लोग हड़बड़ाइए नहीं, ठीक है ना, आप लोग इस धारणा को जारी रखिए, ठीक है ना, ये जरूर पचास परसेंट तक जाएंगे और ये पचास परसेंट जरूर देंगे, फिफ्टी परसेंट जरूर देंगे, आपको टेंशन नहीं लेना है। तो क्या हुआ कि ये लोग किसी भी तरह से मान गए, लेकिन कुछ लोग जो है mahatma gandhi पर टिप्पणी करने लगे, अरे इनको तो भूखे रहना, इन, इनको तो धूप में बैठ, धूप में तो बैठना नहीं है, इनको तो आते हैं अपने घर चले जाते हैं, यहाँ पर लेक्चर दे के चले जाते हैं। इस तरह mahatma gandhi को थोड़ा सा बहुत ही एक तरह से इनको ठेस पहुँचा अंदर से। तो mahatma gandhi बोले कि अब ये mahatma gandhi की बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गया, किस तरह इनको जो है बढ़ाया जाए इनके बोनस को। तो mahatma gandhi फर्स्ट बार अपने लाइफ में फर्स्ट बार जो है उस समय फास्टिंग जो है स्ट्राइक पर बैठे हुए थे, भूखे, एक तरह से बोलते हैं ना, अनशन पर बैठे हुए थे। वहाँ पर mahatma gandhi फर्स्ट बार अपने जीवन लाइफ के फर्स्ट बार फास्टिंग अनशन पर बैठते हैं और क्या होता है कि लगभग लगभग सात से आठ दिन के बाद जो है इनके बोनस को थर्टी फाइव परसेंट उधर से आता है कि आपके बोनस को थर्टी फाइव परसेंट कर दिया जाएगा, ठीक है ना, आप इसको इस पर डन कीजिए। तो mahatma gandhi फिर भी नहीं माने। लेकिन उस समय क्या हुआ है कि पूरे जो किसान थे, जितने भी वर्कर्स थे, वो सभी कोई mahatma gandhi को बोले कि रहने दीजिए, हमें इतना फिर भी सब कुछ ठीक हो जाएगा, चलेगा। तो mahatma gandhi बोले चलो यार तुम लोग सब कोई राजी हो तो कर देते हैं। तो याद इसमें रखना यही कि ये ahemmdabad mill workers जो है बेसिकली वो फरवरी टू मार्च के बीच चला हुआ था, ठीक है ना। ये दस फरवरी से लगभग लगभग अठारह मार्च के बीच जो है, हर जगह नहीं मिलता है, कुछ सोर्सों के द्वारा हमें पता चला, ठीक है ना। तो फरवरी मार्च के बीच चलता है और इसमें किसानों के द्वारा जो वर्कर्स थे उनके द्वारा फिफ्टी परसेंट मांग किया गया था। फर्स्ट बार ऑनर्स कितने दिए, बीस परसेंट, लेकिन लास्ट में कितना पर डन हुआ, थर्टी फाइव परसेंट पर। mahatma gandhi फर्स्ट बार इसी मूवमेंट में जो है अपना फर्स्ट बार जो है एक तरह से फास्टिंग जो यहाँ पर स्ट्राइक रखते हैं और तब जा कर के इनको क्या होता है, थर्टी फाइव परसेंट मिलता है और सब कोई एग्री करता है और यहाँ पर भी इनकी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट किया जाता है और ये mahatma gandhi का दूसरा सबसे बड़ा जीत था, ठीक है ना। अब नाउ अब हम तीसरा देखते हैं, जो, जो थर्ड जो, अ, मोमेंट था वो क्या था, kheda satyagraha. What is khera satyagraha, इसको समझना है अब हम लोगों को। तो आइए हम लोग थोड़ा सा देखते हैं kheda satyagraha क्या था। कहीं पे के एच ई डी ए भी मिलता है, kheda satyagraha movement. Kheda satyagraha movement था, क्या था, या फिर खेड़ा मूवमेंट भी इसको बोलते हैं। बेसिकली क्या था, गुजरात के खेड़ा एक डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है ना, वहाँ पर जो है प्लेग एपिडेमिक के साथ साथ वहाँ पर जो था हर जगह क्रॉप फेलियर हो गया था, कहीं पर भी फसल सही ढंग से नहीं हुआ था। तो उसके वजह से क्या था, किसानों को बहुत ही ज़्यादा जो है डिस्ट्रेस थे और वो लोग बहुत ही ज़्यादा उन लोगों को परेशानी था, ठीक है ना। लेकिन वो लोग गवर्नमेंट को क्या अपील करते हैं कि हमारी जो, हमारे ऊपर जो टैक्सेस जो रेवेन्यू लादा गया है उसको क्या किया जाए, माफ़ किया जाए। लेकिन गवर्नमेंट उनके बातों को इग्नोर कर देती है, ठीक है ना। और इनके पास क्या था कि बहुत तरह की प्रॉब्लम थी। एक तो इनके पास कोई काम नहीं था, इनके फसल खराब हो गए थे, पूरे के पूरे नष्ट हो गए थे। कहाँ पर, खेड़ा के किसानों को, ठीक है ना। इनके यहाँ के जो टीनेंट्स थे, पीजेंट्स थे, यहाँ पीजेंट्स थे, इनके पूरे के पूरे फसल बर्बाद हो गए थे, फेल्योर, क्रॉप फेल्योर था, क्रॉप फेल्योर, ये क्लास, ये, ये जो क्रॉप फेल्योर, उसके बाद प्लेग एपिडेमिक, प्लेग एपिडेमिक। तो क्या होता है यहाँ पर बेसिकली ये गवर्नमेंट से क्या करते हैं, अपील करते हैं कि इनके टैक्सेस को क्या किया जाए, माफ़ किया जाए। लेकिन गवर्नमेंट इनके टैक्सेस को माफ़ करने के लिए राजी नहीं होती है, उसको डिनाई कर देती है, इग्नोर कर देती है वहाँ पे। तब क्या होता है, वहाँ पर महात्मा गांधी को फिर से इन्वाइट किया जाता है। और ये क्या हुआ था, महात्मा गांधी जस्ट ही यहाँ से Ahmedabad mill strike workers के स्ट्राइक से निकले हुए थे और फिर से इनको क्या किया जाता है, इन्वाइट किया जाता है कि यहाँ पर ये प्रॉब्लम आई है। लेकिन महात्मा गांधी फिर से वहाँ पर जाते हैं और ये बेसिकली कहानी चलता है मार्च टू जून तक, ठीक है ना। महात्मा गांधी का जो ये स्ट्राइक चला हुआ था बेसिकली मार्च से जून तक चला हुआ था, जून के बीच में चला हुआ था। जब यहाँ पर आते हैं महात्मा गांधी और यहाँ के किसानों को प्रॉब्लम को देखते हैं और समझते हैं, तो फिर क्या होता है कि गवर्नमेंट और उनके बीच बैठक होती है और इस चीज़ को सॉर्ट आउट कराया जाता है, ठीक है ना, जिसे हम लोग कहते हैं kheda satyagraha. और इसमें गवर्नमेंट के गवर्नमेंट जब इनकी बातों को नहीं मानती है तो फिर यहाँ पर क्या होता है, स्ट्राइक होता है और यहाँ पर मूवमेंट चलाया जाता है, जिसे kheda satyagraha movement कहा जाता है। और यहीं पर आपको याद रखना है, इसमें कुछ खास बात आपको नहीं समझना, बस यही है कि यहाँ के किसानों को क्रॉप फेलियर और वहाँ पर प्लेग एपिडेमिक की वजह से उनकी स्थिति बहुत ही ख़राब हो चुकी थी। तब वो गवर्नमेंट से अपील क्या किए कि उनके जो, जो टैक्सेज है, उनको जो रेवेन्यू जो कलेक्ट गवर्नमेंट की तरफ से किया जाता है उसको क्या किया जाए, माफ़ किया जाए। लेकिन गवर्नमेंट इग्नोर कर देती है। तब गांधी जी जाते हैं और गांधी जी के बाद वहाँ पर यह देखा जाता है कि उनके बीच गवर्नमेंट और जो है गांधी जी के बीच बैठक होता है, लेकिन वो नहीं मानते हैं तो स्ट्राइक होता है। लेकिन एक दो महीने के बाद, एक से डेढ़ महीने के बाद क्या हो जाती है, फिर से मान जाते हैं और उनके क्या किया जाता है, इनके टैक्सेस को गवर्नमेंट की तरफ से माफ़ कर दिया जाता है। और इसी यहीं पर गांधी जी और सरदार वल्लभ भाई पटेल का मिलन होता है और एक साथ मिलते हैं ये लोग, ठीक है ना। तो आपको बता दें हम आपको फर्स्ट बार गांधी जी और सरदार वल्लभ भाई पटेल जिसे आयरन मैन भी कहा जाता है, वो कहाँ पे मिले हुए थे फर्स्ट बार, तो kheda satyagraha movement में मिले हुए थे। आई होप कि आपको इतना बात समझ आया होगा और ये तीनों मूवमेंट समझ आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिए। और आपको बता दें कि जिनको अगर नोट्स लेना है तो वो हमारे टेलीग्राम जो ग्रुप है eduwani FAMILY, तो वहाँ पे अगर उनसे ज्वाइन नहीं हो पा रहा होगा, कुछ टेक्निकल हमको प्रॉब्लम हो रहा है, वहाँ पर सुधार लेंगे। व्हाट्सअप नंबर है, यहाँ पर देखिएगा, ये थ्री है, 8538936815, ठीक है ना। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप हाई कीजिए और अपने नाम और क्लास बताइए। वहाँ पर जिस चैप्टर का चाहिए आपको नोट्स वहाँ पर हम डाल देंगे। आपको किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। वीडियो देखिए और नोट्स को नोट कीजिए, आपको किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम, कहीं से ऑब्जेक्टिव से लेकर किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, ठीक है ना। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.